हेलो स्टूडेंट्स, आज के पार्ट में हम discount को और आगे लेके चलेंगे। तो ठीक है, क्वेश्चन देखते हैं सीधे सी। एक दुकानदार किसी वस्तु की कीमत कितने प्रतिशत बढ़ाकर अंकित करे कि उस पर बीस प्रतिशत का छूट देकर वह बारह प्रतिशत का लाभ कमाए। ठीक है, ऐसा प्रश्न आपने पढ़ा होगा, पहले भी पहले भी बनाया होगा। देखते हैं हम कैसे बना रहे हैं। मान लो वो एक्स रुपीज मार्क करके रख रहा है, ऐसा करके मान के चलेंगे। फिर बोल रहा है इसमें बीस प्रतिशत का छूट दे रहा है। बीस प्रतिशत का छूट दे रहा है मतलब इसको अस्सी बाई हंड्रेड में वो क्या कर रहा है, बेच रहा है। इसके बावजूद वो क्या कमा रहा है, बारह प्रतिशत का लाभ। मतलब इसके बावजूद ये कितना हो जा रहा है, एक सौ बारह हो रहा है। ठीक है, बारह प्रतिशत का लाभ मतलब एक सौ बारह। ठीक है, तो x निकालेंगे, x equal to one twelve into hundred upon eighty. ठीक है, ये हो जाएगा ट्वेंटी फोर जा ट्वेंटी फाइव जा, ये और कैंसिल हो जाएगा क्या, ये हो गया चार एकम चार कैंसिल हो गया, ये चार दूनी आठ बच जाएगा यहाँ से तीन और दो, चार अट्ठे बत्तीस, तो ट्वेंटी एट इंटू फाइव आप यहाँ आ गया, ये हो जाएगा वन फोर्टी। ये कितना हो जाएगा वन फोर्टी। मतलब ये सौ से कितना ज्यादा आ रहा है, देखो सौ से कितना ज्यादा आ रहा है, सौ से कितना ज्यादा आ रहा है, ये चालीस ज्यादा आ रहा है, यानी कि उसको चालीस प्रतिशत बढ़ाकर कीमत क्या करना पड़ेगा, अंकित करना पड़ेगा। चालीस प्रतिशत उसको बढ़ाकर अंकित करना पड़ेगा, तब जाके उसको क्या मिलेगा, बीस प्रतिशत का छूट देने पर बारह प्रतिशत का लाभ मिलेगा। ठीक है, इस प्रकार के प्रश्नों को ऐसे बनाना है। दो तीन प्रश्न ऐसा वाला बना के और देखते हैं। अगला दिया हुआ है, एक दुकानदार किसी वस्तु की कीमत कितने प्रतिशत बढ़ाकर अंकित करे कि उस पर दस प्रतिशत का छूट देकर भी वो आठ प्रतिशत का लाभ कमाए। ऐसा ही है, एक्स मान के चलना है, फिर वो दस प्रतिशत का छूट दे रहा है मतलब नब्बे परसेंट में बेच रहा है, फिर उसके बाद उसको चाहिए आठ प्रतिशत का लाभ, मतलब एक सौ आठ होना चाहिए। ठीक है, x का वैल्यू निकालेंगे, one zero eight into hundred upon ninety, ये जीरो जीरो कैंसिल हो गया, नाइन वन जा नाइन, नाइन ट्वेल्व जा वन जीरो एट, तो यहाँ से आ गया वन ट्वेंटी, वन ट्वेंटी। तो ये हंड्रेड से कितना ज्यादा है, ट्वेंटी ज्यादा दिख रहा है ये, यानी कि ट्वेंटी परसेंट बीस प्रतिशत उसको बढ़ाकर एम आर पी बनाना होगा, तब जाके दस प्रतिशत का छूट देकर वो आठ प्रतिशत का लाभ कमाएगा। ठीक है, अगला प्रश्न देखेंगे, दूसरा टाइप है ये। एक घड़ी की कीमत चार सौ पचास रुपए है, दुकानदार उस पर कितना मूल्य अंकित करे, मतलब उसमें कोई प्राइस लगाना है तो कितना लगाएगा कि वह दस प्रतिशत का छूट देकर भी बीस प्रतिशत का लाभ कमाए, ऐसा वो बोल रहे हैं। ठीक है, सपोज वो कीमत x है, x वो अंकित करता है, उसमें मार्क करता है, इसमें वो दस प्रतिशत का छूट देता है, यानी कि नाइन्टी बाई हंड्रेड करके बेचता है। फिर भी कंडीशन क्या दिया हुआ है कि वह बीस प्रतिशत का लाभ कमाता है। फिर भी क्या कर रहा है वो बीस प्रतिशत का लाभ, मतलब कि चार सौ पचास को एक सौ बीस प्रतिशत कर देंगे, इतने में ही वो बेच रहा है। बीस प्रतिशत लाभ के साथ इतना क्या सेलिंग प्राइस हो जाएगा। तो देखेंगे x का वैल्यू यहां से कितना आ रही है, हंड्रेड और हंड्रेड कैंसिल कर लेते हैं, ये जीरो और जीरो कैंसिल कर लेते हैं। x equal to four fifty into twelve upon nine, ये नौ पंचे पैंतालीस, ये बारह पंचे साठ, ये सिक्स हंड्रेड रुपीज आ जाएगा। कहने का मतलब छह सौ रुपया वो क्या करेगा, मार्क करके रखेगा, फिर उसमें क्या करेगा वो दस प्रतिशत का छूट देके बेचेगा, दस प्रतिशत का छूट देके बेचेगा, मतलब फाइव हंड्रेड एंड फोर्टी में बेचेगा। तब भी उसको क्या फायदा होगा, ट्वेंटी परसेंट का फायदा हो जाएगा। कैसे ट्वेंटी परसेंट का फायदा हो जाएगा, तो fifty into twenty by hundred करके देखते हैं कितना आ रहा है, ये नाइन्टी, यानी कि four fifty plus ninety five hundred and forty. देखो इधर से भी फाइव हंड्रेड फोर्टी, इधर से भी फाइव हंड्रेड फोर्टी, यहाँ पे ट्वेंटी परसेंट उसको फायदा हो रहा है और इसमें कितना दस प्रतिशत का छूट भी दे रहा है। तो इस प्रकार के प्रश्नों को ऐसे बनाना है। एक ऐसा ही प्रश्न और बना के देखते हैं। अगला दिया हुआ है, एक दुकानदार पांच प्रतिशत का छूट देकर भी दस प्रतिशत का लाभ कमाना चाहता है, ठीक है। यदि वस्तु का क्रय मूल्य कॉस्ट प्राइस पचानवे रुपीज है तो उसका अंकित मूल्य कितना होगा, मार्क प्राइस क्या होगा, ठीक है। इंग्लिश व्यूअर्स जो देख रहे होंगे उनको यदि क्वेश्चन में दिक्कत होता है तो बिल्कुल इंग्लिश में आपको क्वेश्चन दिखाई दे रहा होगा, उसको पढ़ लेंगे, समझ लेंगे, उसके बाद सॉल्यूशन को देखेंगे, ठीक है। तो देखो क्या बोल रहे हैं वो, सपोज x क्या है, मार्क प्राइस है, इसे फाइव परसेंट का छूट देगा, मतलब वो नाइन्टी फाइव बाई हंड्रेड में बेचेगा, ठीक है। इक्वल टू क्या बोल रहा है, कॉस्ट प्राइस नाइन्टी फाइव है। अब इसमें क्या क्या चाहिए उसको, टेन परसेंट का प्रॉफिट चाहिए, यानी कि एक सौ दस बटा सौ, वन टेन बाई हंड्रेड ऐसा करेगा तब जाके उसको क्या मिलेगा, एक सौ दस, तब जाके उसको क्या मिलेगा, दस प्रतिशत का लाभ मिलेगा। तो इसको उसको कैंसिल कर लेते हैं, ये सब कैंसिल हो गया, ये भी कैंसिल हो गया। यहाँ से x is equal to कितना दिख रहा है, वन वन जीरो, यानी कि एक सौ दस रुपए उसको मार्क करके रखना पड़ेगा। डायरेक्ट आ गया तो पूरा कैंसिल हो गया, ठीक है। इसको ऐसे बनाना है। इस क्वेश्चन में एक और तरीका है जो अपन पहले भी कर चुके हैं, वैसे ही बनाना है। जैसे कि क्या बोल रहा है यहाँ पे वो नाइन्टी फाइव रुपीज है उसका कॉस्ट प्राइस, तो अपने को क्या निकालना है, फाइव परसेंट का छूट देकर दस प्रतिशत का लाभ ऐसा बताना है उसको, ठीक है। फाइव परसेंट का छूट देना है, यानी कि ninety five, hundred minus five, और क्या चाहिए उसको, टेन परसेंट का लाभ चाहिए, यानी कि hundred plus ten one one zero. ऐसा करने से भी अपन बना सकते हैं। यहाँ पे क्या रहेगा, छूट जो discount है वो रहेगा, और अपने को यहाँ पे क्या चाहिए, रखेंगे ऊपर में तो मिल सकता है। ठीक है, यहाँ प्रॉफिट चाहिए प्रॉफिट, यदि लॉस हो रहा है कंडीशन में दिया रहेगा तो लॉस, ऐसे बनाएंगे तो भी बन जाएगा। देखो ये कैंसिल हो गया डायरेक्ट और यहाँ पे वन वन जीरो आ गया। ये एक सिंपल तरीका है, ये कॉन्सेप्चुअल है और ये ट्रिकी मेथड है, इसको ऐसा बना सकते हैं। ठीक है, एक दूसरा क्वेश्चन बना के देखते हैं। एक घड़ी की कीमत एक सौ तिरपन रुपए है, तो बताइए उसका अंकित मूल्य कितना होगा जिस पर पंद्रह प्रतिशत की छूट देकर भी दुकानदार बीस प्रतिशत का लाभ कमा सके। क्या बोल रहे हो, एक सौ तिरपन रुपए है, ठीक है, एक सौ तिरपन रुपए है। अभी कितना प्रतिशत का छूट बोल रहा है वो, पंद्रह प्रतिशत का छूट, यानी कि पचासी, हंड्रेड माइनस फिफ्टीन पचासी, बीस प्रतिशत का लाभ चाहिए यानी कि वन ट्वेंटी। इसको सॉल्व करेंगे तो डायरेक्ट अपने को आंसर मिल जाएगा जो चाहिए। ठीक है, तो कटा के देखते हैं किससे कट रही है। ये सत्रह पंचे पचासी होता है, सत्रह निया एक सौ तिरपन, ये कैंसिल हो गया। फिर यहाँ से और कैंसिल कर लेते हैं, ये ट्वेंटी फोर टाइम्स कट जाएगा, तो ट्वेंटी फोर इंटू नाइन ये आ जाएगा टू सिक्सटी, तो दो सौ सोलह रुपए वहां पे मार्क करके रखना पड़ेगा। देखेंगे इसको लॉजिक से कैसे बनाएंगे। मान के चलेंगे x mark करके मार्क करके रखना है, फिर उसमें फिफ्टीन परसेंट का छूट देना है यानी कि एटी फाइव बाई हंड्रेड। उसके बाद ये one fifty three rupees cost price है जिसमें उसको प्रॉफिट भी चाहिए ट्वेंटी परसेंट का, यानी कि वन ट्वेंटी बाई हंड्रेड। देखो ये कैंसिल हो गया, x last में वैसा ही इक्वेशन बनेगा, one fifty three into one twenty upon eighty five. देखो वैसा ही क्वेश्चन बनता है, ये लॉजिक से किसी को समझाने के लिए यूज कर सकते हैं आप। तो डायरेक्ट इसका आंसर क्या आ जाएगा, दो सौ सोलह, ये आंसर हो जाएगा। एक स्टेप के बाद तो वही आ जा रहा है, आप जो भी याद रखें आपसे बनना चाहिए बस। अगला दिया हुआ है, एक घड़ी की कीमत सौ रुपए है, दुकानदार उस पर कितना मूल्य अंकित करे कि वह पचास प्रतिशत का छूट देकर पचास प्रतिशत का लाभ कमाए। ऐसे क्वेश्चन कंफ्यूज करते हैं, लेकिन आपको कंफ्यूज होना नहीं है। क्या बोल रहे हैं, सौ रुपए कीमत है, उसको पचास प्रतिशत का छूट देना है, मतलब हंड्रेड माइनस फिफ्टी, ये आ गया फिफ्टी। पचास प्रतिशत का लाभ चाहिए मतलब हंड्रेड प्लस फिफ्टी, ये आ गया वन फिफ्टी। ठीक है, ये टू टाइम्स कटेगा तो यहां से आंसर आ जाएगा थ्री हंड्रेड रुपीज, यानी कि तीन सौ रुपए उसको मार्क करके रखना पड़ेगा। ठीक है, मान लो कीमत क्या है, एक्स है, उस पर फिफ्टी परसेंट का छूट देता है, मतलब फिफ्टी परसेंट में बेचता है वो, फिफ्टी बाई हंड्रेड। यहाँ पे कंफ्यूज नहीं होना है, हंड्रेड माइनस फिफ्टी किया हुआ है, फिर भी वो सौ रुपए की चीज में कितना प्रॉफिट कमाना चाहता है, पचास प्रतिशत, मतलब एक सौ पचास बटे सौ ले लेंगे, वन फिफ्टी बाई हंड्रेड ले लेंगे, ये और ये कैंसिल हो जाएगा, x equal to वही कंडीशन मिल जाएगा आपको, hundred into one fifty upon fifty, ये आ जाएगा थ्री हंड्रेड रुपीज। ठीक है, इजी है, इसको ऐसे ही बना सकते हैं, इसको ऐसे ही बना सकते हैं। अब एक दूसरा टाइप बना के देखते हैं। इस टाइप में क्या दिया हुआ है, अभी एम आर पी दे दिया हुआ है, मतलब मार्क प्राइस दे दिया हुआ है। अपने को निकालना क्या है, कॉस्ट प्राइस। पहले क्या कर रहे थे, कॉस्ट प्राइस दे रहा था, मार्क प्राइस निकाल रहा था, अभी उल्टा है।
एक दुकानदार अपने ग्राहकों को दस प्रतिशत छूट देकर भी बीस प्रतिशत का लाभ कमाता है। कंडीशन वैसे ही रहेगा। यदि वस्तु का अंकित मूल्य दो सौ अस्सी रुपए है, टू हंड्रेड एटी रुपीज, तो बताइए क्रय मूल्य कॉस्ट प्राइस कितना होगा। देखो जो x मान के चल रहे थे उसको तो दे दिया हुआ है टू एटी। अभी बोल रहा है वो इसमें क्या करना है, वो दस प्रतिशत का छूट दे रहा है, मतलब नाइन्टी परसेंट करके बेच रहा है। ठीक है, कॉस्ट प्राइस अपने को पता नहीं है, उसको एक्स कॉस्ट प्राइस अपने को पता नहीं है, लेकिन उसको क्या चाहिए, प्रॉफिट चाहिए। कितना प्रतिशत, बीस प्रतिशत, वन ट्वेंटी बाई, ये ऐसा बन जाएगा इक्वेशन, ये ये कैंसिल हो जाएगा, तो x equal to क्या आ जाएगा, two eighty into ninety upon one twenty, ये आ जाएगा। ये और ये कैंसिल हो जाएगा, ये चार सत्ते अट्ठाईस हो जाएगा, चार तिया बारह, तीन तिया नौ, सात तिया इक्कीस, two hundred and ten rupees, दो सौ दस रुपए उसकी क्या है कीमत है, क्रय मूल्य कॉस्ट प्राइस। इसको ऐसे बनाना इजी है ये भी, ठीक है। ऐसा वाला एक और बना के देखते हैं फिर। नेक्स्ट दिया है, एक वस्तु का क्रय मूल्य कितना होगा कि उसका अंकित मूल्य पचास रुपए है और दुकानदार उस पर बीस प्रतिशत का छूट देने पर भी पच्चीस प्रतिशत का लाभ कमाता है। ठीक है, एक वस्तु का क्रय मूल्य कितना होगा यदि उसका अंकित मूल्य पचास रुपए है और दुकानदार उस पर बीस प्रतिशत छूट देने पर भी पच्चीस प्रतिशत का लाभ कमाता है। वैसे ही है कुछ, पचास रुपया उसका अंकित मूल्य है, बीस प्रतिशत का छूट दे रहा है, मतलब एटी बाई हंड्रेड में बेच रहा है। कॉस्ट प्राइस अपने को पता नहीं है, एक्स ले लेंगे, लेकिन क्या करता है वो प्रॉफिट कितना कमा रहा है, पच्चीस प्रतिशत का, यानी कि one twenty five by hundred. ये और ये कैंसिल हो गया, x equal to आ गया fifty into eighty by one twenty five. ठीक है, ये पच्चीस पंचे एक सौ पच्चीस, पच्चीस दूनी पचास, ये सोलह पंचे अस्सी हो जाता है, सोलह दूनी बत्तीस, थर्टी टू रुपीज कितना आ रहा है, थर्टी टू रुपीज आंसर आ रहा है। तो उस वस्तु की कीमत कितनी हो जाएगी, बत्तीस रुपए हो जाएगी। ठीक है, तो ये दो टाइप था, बहुत सरल सरल टाइप था। वैसे तो discount पूरा सरल है देखा जाए तो, ये आपको समझ में आ गया होगा, नहीं आया होगा तो फिर से देखिए और समझने की कोशिश कीजिए। वैसे तो यह सरल था। Discount में एक पार्ट और रहेगा, आप ये पार्ट देखिए, इसके पहले वाला भी पार्ट देखिए, पूरा समझिए, फिर बनाने की कोशिश कीजिए। और यदि आप सिर्फ discount देख रहे हैं तो ऐसा ना कीजिए, profit and loss भी देखिए पूरा, तब जाके पूरा समझ में आएगा। उम्मीद है आपको आज का पार्ट समझ में आया होगा, नहीं समझ में आया होगा तो फिर से देखिए, बिल्कुल समझ में आ जाएगा। और फिर भी नहीं समझ में आता है तो आप मुझसे डाउट पूछ लीजिएगा। वैसे discount बहुत सरल है और इसको बिल्कुल छोड़ना नहीं है। profit and loss भी आपने पूरा समझ लिया होगा अभी तक, तो profit and loss अब इजी लगने लगा होगा। उससे पहले परसेंटेज, ये सब एक दूसरे से इंटर रिलेटेड रहते हैं, तो आपको परसेंटेज पढ़ना है, profit and loss पढ़ना है, discount पढ़ना है, सब एक रिलेशन ही रहता है, क्योंकि ये सब में परसेंटेज का खेल है।
परसेंटेज आप समझ गए तो सारा चीज समझ जाएंगे, कोई बड़ी बात नहीं है। वैसे भी profit and loss में बिना फार्मूले के अपन ज्यादा क्वेश्चन डील किए हैं और बिना फार्मूले के ही आप पढ़िए, बिल्कुल फार्मूले के चक्कर में मत पढ़िए। अगला पार्ट मैं जल्दी से जल्दी लाऊंगा, आप उसको भी देखिए और दोस्तों को शेयर कीजिए। ठीक है, thank you.